Awakening with Brahma Kumaris.
नमस्कार, आज फिर आप सबका स्वागत है Awakening विद Brahmakumaris में। याद होगा पिछली कड़ी में हमने एक भयावह सच को देखा था, एक ऐसे अक्स को देखा था, एक ऐसे चित्र को देखा था जो हमारे आसपास हो रहा है, हमारे समाज में, हमारे आसपास पर्यावरण में हो रहा है, और वो सच काफ़ी डरावना था। लेकिन अच्छी बात ये थी कि जब हमारी बातचीत हो रही थी तब हमें ये पता चला था कि धरती या हमारे समाज का, हमारी पूरी जो दुनिया है उसका विनाश नहीं होगा, बल्कि परिवर्तन हो सकता है और परिवर्तन की तरफ ही हम अग्रसर हैं। क्या होगा ये परिवर्तन, आने वाला वक्त कैसा होगा, इसी पर कुछ और बातें करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। हर बार की तरह इस सफ़र में हमारे साथ हैं ब्रह्मा कुमारी सिस्टर शिवानी। ओम शांति।
ओम शांति।
एक सच को हमने देखा था, काफ़ी भयावह था सिस्टर शिवानी। ऐसा लग रहा था कि सचमुच सब खत्म होने वाला है, हम में से हर कोई शायद आज इस बात पर खड़ा है कि पता नहीं अगला पल क्या होगा। लेकिन आपने एक आश्वासन दिया था कि परिवर्तन होगा और परिवर्तन हमेशा अच्छे के लिए होता है, ये कहा जाता है। क्या होगा वो परिवर्तन, आने वाला वक्त क्या कह रहा है?
आने वाले वक्त को समझने के लिए हमें समय को समझना पड़ता है कि time, how does time really move and what is time, you know, because समय के बारे में, क्रिएशन के बारे में बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं, अगेन बहुत सारी थ्योरीज हैं, बहुत सारी थ्योरीज मानी जाती हैं, बहुत सारी थ्योरीज को अभी भी कॉन्ट्रडिक्ट किया जा रहा है। So we need to be very clear about time, then we will understand कि जो बीता वो क्या था और जो आने वाला है वो क्या है और जो अभी चल रहा है वो कैसे बिल्कुल सही है, क्योंकि इसकी integration past, present and future, this will get integrated very nicely. Time अगर हम देखें तो it's basically just a series of events, you know, या दो इवेंट्स के बीच का जो हमारा एक्सपीरियंस है वो Time है, समय जो बीत गया। एक बेसिक यूनिट ऑफ Time जो हम मेजर करते हैं वो एक डे है, a cycle of day and night, 24 hours. Physical nature में जितना भी हम परिवर्तन देखते हैं समय के अनुसार वो सब साइक्लिक है, you know, दिन और रात का चक्र, सुबह, दोपहर, शाम, रात, रात के बाद फिर से सुबह। अब इसी को बड़ा कर दीजिए थोड़ा सा साइकिल को, तो we take the cycle of how does one year, तो एक साल भी चार स्टेजेस से गुजरता है, स्प्रिंग, समर, ऑटम, विंटर।
ऋतुओं की बात अगर हम करें, मौसम,
तो विंटर के बाद फिर से spring. There is no ever any question कि इसके बाद अब क्या होने वाला है।
रात के बाद कभी ये क्वेश्चन नहीं आता है कि इसके बाद क्या होने वाला है, क्योंकि इन साइकिल्स को हम हमेशा देखते आए हैं। तो सारे जो प्रकृति में समय का परिवर्तन है वो सब कुछ साइक्लिक है, फिक्स्ड है और बहुत एक्यूरेटली वो साइकिल मूव ही करता जाता है।
बहुत फिक्स्ड है एक्चुअली।
अब इसमें हम कहें कि ये शुरू कब हुआ, क्योंकि अगर कभी शुरू होगा तो इसका मतलब वो एंड भी होगा। तो एक साइकिल का भाव ही ये है कि to a cycle there is never any beginning और एनी एंड, क्योंकि हर पॉइंट वो जाकर it's eternal.
Hmm. It's kind of a circle या Hmm.
The world drama, it never gets created and never gets destroyed, it's cyclic. लेकिन जहाँ समय की बात on a bigger circle, you know, एक दिन का चक्र हमने देखा, फिर एक वर्ष का भी चक्र हमने देखा। अब इसी को डिटैच होकर और बड़ा पिक्चर देखें कि the world cycle, how would that move, that will also be cyclic.
hmm.
लेकिन कहीं ना कहीं विज्ञान अभी भी उसको लीनियर फैशन में लेता है कि the earth was created and that's why today we are talking of the earth getting destroyed.
नहीं तो वो अ, जो बिग बैंग थ्योरी है या जो बात ये कही गई है कि किस तरह से अ, पृथ्वी का जन्म हुआ था, तो वो वैसे नहीं जन्मे थे।
Hmm. Right. See, again, we are not questioning anything. लेकिन साइंस एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। हाँ। पहले हमें बताया गया था कि पृथ्वी फ्लैट है, राइट right?
हम्म।
और कितना समय तो यही सोच के चलते रहे ना that the earth is flat. फिर साइंस ने एक दिन बताया the earth is not flat, it is circular. तो इसी तरह Time इज साइक्लिक, इसके ऊपर बहुत सारी थियोरीज हुई, बिग बैंग थ्योरी जैसे हुई, लेकिन इन थ्योरीज को भी अभी भी कॉन्ट्रडिक्ट किया जा रहा है और वो भी साइंटिस्ट ही कर रहे हैं, because science is a continuous research process. तो हर थोड़े समय के बाद आप जो रिसर्च करेंगे आपको नए नए कॉन्सेप्ट्स, नए नए एविडेंस मिलेगी, जिससे आपका पूरा बिलीफ सिस्टम चेंज होने लगेगा। इनफैक्ट रिसेंटली ही in the year 2002 Cambridge University में दो साइंटिस्ट हैं, पॉल स्टेनहर्ड एंड नील ट्यूरोक, जिन्होंने ये बिग बैंग थ्योरी को कॉन्ट्रडिक्ट किया है, उसको चैलेंज किया है, and they say time is eternal, it is an eternal cycle of expansion and rebirth. वो कोई ना क्रिएट हुआ था ना कभी फिनिश होगा, it is an eternal cycle of rebirth. तो we need to now look at it in a bigger picture कि जैसे दिन और रात का साइकिल, ऋतुओं का साइकिल, वैसे ही एक थोड़ा उससे बड़ा साइकिल,
हम्म
यू नो, ये विश्व ये कब शुरू हुआ, या क्या ये कभी शुरू भी हुआ था, या क्या ये कभी ख़त्म होने वाला है, या ये भी एक साइकिल ही है, क्योंकि समय का ही तो खेल है ना सारा। कल, आज और कल हम कहते हैं, तो कल क्या था, आज क्या है और कल क्या होने वाला है, ये क्वेश्चंस जब आंसर हो जाते हैं तो भय, जितना भी हमने देखा पिछली बार कि इतना सारा जो भय जो क्रिएट हो जाता है वो सारा फिनिश हो जाता है।
नहीं तो ultimately the answer is that ना ये कभी क्रिएट हुआ?
See, time is eternal, it's a cycle.
hmm.
और ये तो जो डायरेक्टर है इस ड्रामा का, या जो इस ड्रामा से डिटैच होकर पूरे ड्रामा को देख रहा है, निराकार परमात्मा जिसे हम प्यार से शिव बाबा भी कहते हैं, जब वो इस सृष्टि पर आते हैं तो सब स्वयं हमें इस समय का परिचय देते हैं कि ये समय भी एक चक्र है जिसको हम आज दिन तक काल चक्र कहते आए।
हम्म।
You know, the world is a drama. जैसे साइंस में हम एक्सपेरिमेंट करते हैं तो स्पिरिचुअलिटी भी तो एक एक्सपेरिमेंट है। एंड सारा कुछ क्योंकि यहाँ रिकॉर्डेड है, आत्मा ने कल भी देखा था, आज भी देख रहा है, और जो कल आने वाला है वो भी देखा हुआ है।
देखा हुआ है।
It's whole thing is a cycle, it's cyclic.
तो इस साइक्लिक जो पैटर्न है उसमें एक आत्मा ही वो
और इसलिए, हाँ, इसलिए सारा कुछ यहाँ है। तो रिसर्च हम क्या करते हैं, जब हम Meditation में बैठते हैं the mind will slow down and धीरे धीरे खुद से ही ये सारे आंसर्स मिलते हैं that yes I can see how I have travelled on this whole journey. Then I do not need any concept, then I do not need any belief system. तो Time साइक्लिक है, and this even science has now started exploring, you know, that the world on a bigger level is also just a cycle of time. तो साइकिल है, इसलिए ना उसकी कभी शुरुआत है और ना ही उसका कभी अंत है। It is a continuous interplay of energies, neither gets created nor gets destroyed. तो उससे हमें एक कांस्टेंट फैक्टर ये मिल जाता है कि आत्मा ना क्रिएट होती है ना कभी डिस्ट्रॉय होती है। It's a fixed number, so it's basically a closed system.
hmm.
अब ये एक क्लोज्ड सिस्टम है, इसके ऊपर एनर्जी है ये, तो इसके ऊपर कुछ लॉज भी वर्क करते हैं, जैसे लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। तो first law of thermodynamics that energy neither be created nor be destroyed, so it's a constant.
Can either be created nor be destroyed.
और सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स है कि whenever there is movement तो energy gets transferred from a higher state to a lower state. और ये हम प्रकृति में भी हर तरफ देखते हैं। एक पोटेंशियल एनर्जी या एक स्टेट ऑफ स्टिलनेस जो है, और उससे जब हम मूवमेंट या एक्शन में आते हैं तो energy gets converted from potential energy to kinetic energy, and धीरे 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 वो पोटेंशियल एनर्जी फिनिश हो जाती है। इसको सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स बोलते हैं, या इसको हम लॉ ऑफ एंट्रोपी भी बोलते हैं, जो हमें ये एक और चीज़ बताती है कि everything is in a state of order, फिर धीरे धीरे वो ऑर्डर से केओस में जाती है। First is it is in a state of order, तो इट्स पोटेंशियल एनर्जी स्टिल है, तो it is in an ordered state.
हाँ, जो स्टिल है, जो रुकी हुई है। hmm.
फिर मूवमेंट एक्शन में आने से वो ऑर्डर्ड स्टेट से केओस में जाती है until it is replenished और recharged by an external source of energy which is not a part of that system.
hmm, hmm.
मतलब कोई भी चीज़ जब एक सुषुप्त अवस्था में है, एक पोटेंशियल स्टेट में है, जब वो हलचल में आएगी या वो कर्म में आएगी, वो मूवमेंट में आएगी, एक्शन में आएगी, तो धीरे धीरे उसकी जो ऑर्डर्ड स्टेट है वो केओस में जाती जाएगी, डिसऑर्डर होता जाएगा। और फिर जब उसको एक एक्सटर्नल सोर्स ऑफ एनर्जी जो उस सिस्टम का हिस्सा नहीं है वो उसको रिचार्ज करेगी, तो फिर वो केओस की स्टेट से वापस ऑर्डर की स्टेट की तरफ चली जाती है। जैसे सूर्य की शक्ति है, सूर्य की शक्ति एक एक्सटर्नल सोर्स ऑफ एनर्जी है जो इस पृथ्वी को हर रोज़ रिप्लेनिश करती है, रिचार्ज करती है। It's the sun's energy which recharges and renews all our biological factors. तो इसी तरह ये भी एक सिस्टम है। अब इसको हम अगर बड़े लेवल पर देखें तो जैसे बैटरीज होती हैं, no rechargeable battery, initially it is in a stable state, battery को आप यूज़ करते जाइए तो धीरे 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 बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है, फिर उसको पावर सप्लाई से कनेक्ट कर दीजिए, वो फिर रिचार्ज हो जाती है। तो जब हम ये दो लॉज को देखते हैं इस सृष्टि पर वर्क करते हुए, neither gets created nor destroyed, and दूसरा when it comes into motion it transfers from higher state to lower state. तो ये दो लॉज से हमें इस वर्ल्ड ड्रामा की पूरी नॉलेज मिलती है कि एक तो ये जो क्रिएशन है ये क्लोज्ड सिस्टम है, सोल्स एंड मैटर, आत्मा और प्रकृति, इसमें कभी कम और ज़्यादा नहीं हो सकता।
हम्म।
जितनी आत्माएं टोटल हैं वो उतनी ही टोटल है। It's a closed system, इसमें कोई एडिशन या सब्ट्रैक्शन नहीं होने वाली है। सेकंड, जब ये आत्माएं मूवमेंट या एक्शन में आती हैं, जब ये अपनी हाईएस्ट स्टेज में है,
जब वो स्टिल थी,
still, that is potential energy, you are not in movement, so you are in the highest stage of purity. और इसलिए हमने कहा परम धाम में आत्मा परफेक्ट, hundred percent pure, hundred percent peaceful.
स्टिल है, हाँ,
सृष्टि पर आई, शरीर लिया, जैसे ही शरीर लिया कर्म करना शुरू कर दिया, movement I.
मूवमेंट शुरू हो गई, Kinetic
So then that energy once it comes into movement, तो धीरे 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 it is moving from a ordered state to a chaotic state, and chaotic खत्म होने से पहले it will have to be replenished.
replenished.
अगर उसको रिप्लेनिश नहीं करेंगे तो वो वीकर एंड वीकर होता जाएगा। उसको एक एक्सटर्नल सोर्स ऑफ एनर्जी से वापस केओटिक स्टेट से ऑर्डर्ड स्टेट में लाना पड़ेगा। और उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट हमें फिर ये समझ में आता है कि जो इस समय की शुरुआत थी, वैसे तो कोई आदि और अंत नहीं है, लेकिन अगर हम एक रेफरेंस पॉइंट दे साइकिल को कि a starting point, then the starting point will be taken as that point when the soul is at its absolute highest energy.
still
और एंडिंग पॉइंट कौन सा होगा?
जब whole of the energy is finished actually, जहाँ
It will not finish totally, but वो उस स्टेज पर पहुंच जाएगी जब उसको आवश्यकता होगी।
हाँ, बाहरी एनर्जी की। सो हम, मुझे लगता है उस लेवल पे पहुंच गए हैं जहाँ की
राइट, तो जो आप जैसे कह रहे थे ना उस दिन कि ये क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, इसका आगे क्या सोल्यूशन है, it is only because we are reaching towards that और we have almost reached there, जो वो केओटिक स्टेज है।
chaotic.
हम शुरू हुए थे, सृष्टि चक्र शुरू हुआ था बिल्कुल हाईएस्ट स्टेज से, लेकिन वो लॉ ऑफ एंट्रोपी वर्क करते करते it is reached at its absolute lowest stage and उसका असर चारों तरफ दिखाई दे रहा है। मानसिक बीमारी, शारीरिक बीमारी, प्राकृतिक उथल-पुथल।
In fact it's not only the soul, soul energy जहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, I think environment, matter energy.
Because soul का प्रभाव एनवायरनमेंट पे पड़ता है, सोल का प्रभाव ऑटोमेटिकली एनवायरनमेंट पे पड़ता है।
हम्म,
आप देखो जब सोल वीक हो जाती है तभी तो प्रकृति को एक्सप्लॉइट करती है ना।
हम्म,
अब जब सोल वापस रिचार्ज हो जाएगी तो प्रकृति तो ऑटोमेटिकली प्योरीफाई हो जाएगी। And that is why we understand कि हमें बाहर कुछ बहुत ज़्यादा नहीं करने की ज़रूरत है। You know, the charging has to be done here, the purification has to be done here, बाकी सब तो ऑटोमेटिकली हो जाएगा। तो if we see this cycle, तो starting of this cycle, reference point, not actual starting, वो होगा जब आत्मा बिल्कुल हाईएस्ट स्टेज में है and so called end of the cycle, वो वो वाला समय होगा जब वो हायर सोर्स को
ज़रूरत पड़ रही है।
इंटरवीन करना पड़ेगा इस वर्ल्ड ड्रामा में, इंटरवीन करना पड़ेगा फिर से वो आत्माएं जो कमज़ोर हो गई हैं उनको फिर से शक्तिशाली बनाने के लिए। और ये हायर सोर्स क्या होगा जो इंटरवीन करेगा, ये वो सन नहीं हो सकता।
ये तो परमात्मा जिनकी हम बात कर रहे हैं। अगर हमने इवन सोल्स की भी बात की है, जो पूरी बातचीत की है, उसमें हम हर बार ये कहते हैं ना कि आप ये कहती आ रही हैं कि बैटरी अगर डिस्चार्ज हो जाती है so you take the energy from the supreme soul,
एब्सोल्युटली राइट, हाँ, absolutely. And why, why God? परमात्मा वो हायर सोर्स ऑफ एनर्जी है क्योंकि वो कभी मूवमेंट में नहीं आते हैं,
तो उनके वो रिटेन रही है।
वो शरीर नहीं लेते हैं। हम आत्माएं शरीर लेती हैं, तो हम अपनी ओरिजिनल स्टेट ऑफ एनर्जी से केओटिक स्टेज तक आ गए, लेकिन परमात्मा वो शरीर नहीं लेते, तो ही retains his intrinsic basic energy level and that energy will then come and और now comes and recharges us. So that is the bigger cycle कि हम थे हाईएस्ट एनर्जी स्टेट पर थे, काम करते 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 लोएस्ट एनर्जी स्टेट पर आ गए हैं। हायर सोर्स ऑफ एनर्जी अब इस क्लोज्ड सिस्टम में इंटरवीन करते हैं, सोल को दोबारा से चार्ज करते हैं, और जैसे ही सोल दोबारा से चार्ज होगी तो क्या हो जाएगा,
Again, we'll go back to that higher level.
Again we go back to the higher level.
No, because the cycle also, you know, if we look at it, then now the next step should be that higher level, the जहाँ से हमने शुरू किया था।
Yeah, exactly. Absolutely, क्योंकि the higher source is intervened now ना, तो ऑर्डर्ड स्टेट से केओटिक स्टेज में आए, क्योंकि हर चीज़ नई से पुरानी, अब
पुराने से फिर नई पे जाएंगे।
अब केओटिक स्टेज से वापस ऑर्डर्ड स्टेज पे जाएंगे, क्योंकि वो हायर सोर्स ने इंटरवीन कर दिया।
हम्म।
So then we understand the world cycle very accurately कि क्या समय था, वो हाईएस्ट स्टेज एक समय पे थी, अब केओटिक स्टेज आ गई है, लेकिन इसमें घबराना नहीं है, ये तो होना ही था।
हम्म। यहाँ एक्चुअली सिस्टर शिवानी, इंडिविजुअल तक जब हम बात कर रहे थे तब तो it was very clear, you know, like I could make it out that each individual, how we, me, you can have a connection with Paramatma and how we can actually recharge individualistically.
Right.
But in the longer run, you know, in the larger perspective, when we look at it, how is he gonna intervene? <laughs> Like, you know, इतना chaotic पूरा जो समाज का ढांचा इतना uh, बुरे हालात में है, वो कैसे इंटरवेंशन होगा?
तो समाज का ढांचा किसने बनाया इस तरह से?
हाँ, हम ही ने,
आत्माओं ने। वो परमात्मा आकर रिचार्ज किसको करते हैं?
आत्मा को।
आत्मा को। उन्हें कोई फिजिकली चेंज नहीं करने की ज़रूरत है किसी भी चीज़ को।
हम्म।
Society is nothing but a reflection of the state of the soul. हम हाईएस्ट स्टेज पे थे, यूज़ करते करते केओटिक स्टेज पर आए, सोर्स ऑफ एनर्जी ने इंटरवीन किया, चार्ज किया, so we are again at a point जहाँ वो हाईएस्ट स्टेज या वो ऑर्डर्ड स्टेज फिर से घूमनी शुरू हो जाएगी। तो we understand कि ये साइकिल भी एक बिगर साइकिल है, और इस साइकिल को अनेक सिविलाइजेशंस में, हमारे शास्त्रों में भी, हर एक स्क्रिप्चर में भी इसे एक्सेप्ट किया गया कि Time is cyclic.
रिपीट हो।
एक ऐसा समय था जिसको हम पैराडाइज कहते हैं, गार्डन ऑफ अल्लाह कहते हैं, अल्लाह का बहिश्त कहते हैं, स्वर्ग, हेवन, पैराडाइज, कितने शब्दों से उसको याद किया।
हम्म।
वो क्या समय था? पैराडाइज हम किसको कहेंगे? Where everything was in its highest state.
perfect
तो वो एक समय था, और हर धर्मशास्त्र हमें ये भी बताता है कि ऐसा वाला समय फिर से फिर से आने वाला है।
आएगा। हम्म।
तो जैसे हमने देखा कि सुबह, दोपहर, शाम, रात साइकिल में घूमा, spring, summer, autumn, winter, cycle.
हम्म।
Similarly on a bigger picture, Satyug, आपने उस दिन जब हम बात कर रहे थे कि ग्लोबल वार्मिंग और ये सब हो रहा है, तो आपने कहा सच में ऐसा लगता है कि कलयुग चल रहा है।
हम्म।
युग मतलब समय, कल युग, ये हमें किसने कहीं लिखा हुआ नहीं है कि ये कलयुग चल रहा है, फिर भी आत्मा के अंदर से कहीं ना कहीं ये आ जाता है कि ये कलयुग चल रहा है।
हम्म।
तो कलयुग अर्थात कलह कलेश का युग, जहाँ दुख, अशांति, भ्रष्टाचार चारों तरफ है। तो ये वो रात्रि का समय है, इसलिए हम इसको कलयुग कहते हैं। तो सृष्टि का जो चक्र है वो भी इसी तरह चार स्टेजेस से गुजरता है। सतयुग, सत्यता का युग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग।
हम्म।
और अब हम जहाँ आकर पहुँचे हैं वो कलयुग की भी अति, जो आपने कहा अति हो चुकी है, हर चीज़ की अति हो चुकी है।
हम्म।
तो अति ही के बाद
अंत होगा।
तो अंत नहीं होगा ना, क्योंकि साइकिल है।
हम्म।
तो सुबह, दोपहर, शाम, रात, इसी तरह सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग, कलयुग के बाद
सतयुग। तो हमारी, हमने ही, यानी मैं या आप या जितने भी हमारे दर्शक हैं, हम सब वो ट्रैवल करके आए हैं चारों युग। <laughs>
इसीलिए तो उसको याद करते हैं ना,
हाँ। So we were there in Satyug.
इसीलिए उसको याद करते हैं।
I'm like,
यस, इसीलिए तो वो सुख की दुनिया याद आती है। जिसने सुख देखा नहीं होगा, देखो परम धाम क्यों याद आता है?
हम्म, हाँ, because you you told us कि वहाँ आप हम रहे हुए हैं,
तो हम रहे हुए हैं इसलिए वो याद आता है। याद हर एक को क्या आएगा? सिर्फ जो सीन उन्होंने देखा होगा।
देखा हुआ है, definitely.
जो सीन देखा ही नहीं है अगर,
Hmm, you can't imagine, you can just imagine.
आपको कभी याद ही नहीं आएगा। You will not think about it, you will not look for it, you will not want it.
Hmm, hmm, you will not know it.
Yes, क्योंकि आत्मा ने वो एक्सपीरियंस ही नहीं किया, तो उसकी लाइफ में वो एपिसोड ही नहीं है, तो इसलिए वो वाला एपिसोड उसको पता ही नहीं चलेगा, उसने उसमें रोल प्ले ही नहीं किया था।
और इतनी शिद्दत से हम उसे याद करते हैं because we have, we must have really enjoyed it.
Absolutely, क्योंकि हम कहते हैं ना सुख की दुनिया थी, तो उसको ऑब्वियसली याद किया था।
Hmm,
तो इसीलिए जैसे हम लोग कहते हैं कि मुक्ति चाहिए, मोक्ष चाहिए, क्यों? क्योंकि अभी हम ऐसे समय पर आकर पहुंच गए हैं जहां हम खेलते खेलते थक गए हैं।
hmm, थक गए हैं।
मुक्ति भी क्यों मांग रहे हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं आत्मा को ये याद है कि ऐसे समय पर जब हम खेलते खेलते थक गए थे तब हम थोड़ी देर के लिए घर गए थे, तो इसलिए आत्मा उस घर को याद करना अब फिर से शुरू कर रही है, क्योंकि सारा रिकॉर्ड यहाँ है।
हम्म,
तो बच्चा नीचे खेलने के लिए आया था, चार पांच घंटे अच्छी तरह से खेला, लेकिन खेलते खेलते
थक गए आप। हम्म,
थका। पहले शुरू का खेल कैसा था?
हम्म, वेरी इंटरेस्टिंग, बहुत अच्छा।
वेरी इंटरेस्टिंग। तो इसलिए जैसे कई बार लोग कहते हैं कि फिर ये सृष्टि बनी क्यों, इतना दुख होना था, इतनी अशांति थी, बट वो तो सिर्फ अभी का पार्ट है, क्योंकि हम ड्रामा को कितने पार्ट में देख रहे हैं, सिर्फ जो अभी हो रहा है, क्योंकि हम बहुत बॉडी कॉन्शियसनेस में हैं।
जितना हमारे पर्सपेक्टिव। हम्म,
जब हम सोल कॉन्शियसनेस में जाएंगे तब हमें ये पता चलेगा कि we had a good time, हमने बहुत अच्छा पीरियड एंजॉय किया है सारा, अब इतनी देर खेलते खेलते तो थकेंगे ही ना। क्या ये हो सकता है कि हम थके ही ना इसलिए हम खेलेंगे ही नहीं?
हम्म।
कि नहीं इससे अच्छा तो हम ऊपर ही बैठे रहते, अगर इतना ही दुख फिर से देखना था इससे अच्छा हम आते ही नहीं। तो नहीं, हम सृष्टि पर आते हैं, बहुत अच्छा खेल खेलते हैं, चार घंटे, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग,
लेकिन अब हम वापस जाएं, क्योंकि आपने बीच में एक बार कहा था कि आ, इस शरीर को छोड़ के जो सोल है वो वापस नहीं जाती है, वो दूसरी बॉडी ले लेती है।
right. And I said till one particular time,
हाँ, so that particular time has come.
till one particular time. It's like saying कि यू नो एक ड्रामा है, स्टेज पर चलता है, हम सब एक्टर्स बैक स्टेज हैं, ठीक है, अपने अपने रोल के अनुसार जब हमें क्यू दिया जाता है हम बैक स्टेज से फ्रंट पे आ जाते हैं स्टेज पर।
आ जाते हैं स्टेज पे आ जाते।
और ये ड्रामा ऐसा है कि एक बार एक्टर स्टेज पर आते हैं फिर उनका रोल स्टेज पर ही है till the end of the show.
So now the end of the show is coming,
You know, end of the show तब होता है जब सारे एक्टर्स स्टेज पर आ जाते हैं।
you know, the grand finale जब होता है।
तो end of the show is coming और no, that you will have to answer now. We just discussed in the last episode that the end of the show is,
I think it looks like that end of the show.
yeah, it's not the end of the show, it's the beginning of the next show.
Hmm. So, but for that, all of us will have to go back.
इसीलिए तो पॉपुलेशन देखो कितनी ड्रास्टिकली बढ़ रही है। जो हमने देखा कि डेढ़ सौ वर्ष पहले सिर्फ सौ करोड़ पॉपुलेशन थी, आज साढ़े छः सौ करोड़ पॉपुलेशन सिर्फ डेढ़ सौ वर्ष में बढ़ी है।
Hmm. Hmm. Hmm.
जस्ट हंड्रेड एंड फिफ्टी इयर्स। डेढ़ सौ वर्ष पहले इस सृष्टि के ऊपर सिर्फ सारी जितनी प्रॉब्लम्स हैं उसका बेसिक रीज़न पॉपुलेशन, पॉपुलेशन, क्योंकि रिसोर्सेज उतने ही है ना, आपकी पृथ्वी उतनी है, पानी उतना ही है, हरियाली उतनी ही है, और आपकी पॉपुलेशन सौ करोड़ से साढ़े छः सौ करोड़ हो गई।
Because the need to develop new inventions. Hmm. Hmm.
तो ये तो वैसे ही हुआ कि घर में खाना तो उतना ही है, चार लोगों की जगह चालीस लोग हो गए, तो खाना तो कम पड़ेगा ही।
Hmm.
और फिर जब खाना कम पड़ा तो हमने एक दूसरे की थाली से छीनना शुरू कर दिया।
छीनना शुरू किया।
जब हम चार लोग थे तब हम एक दूसरे की थाली से छीनते नहीं थे, तब हम आपस में बहुत प्यार से रहते थे। लेकिन जब चालीस लोग आ गए उसी घर के अंदर तो घर का वायुमंडल कैसा हो जाएगा?
डेफिनेटली।
हर बात में खींचतानी हो जाएगी और हर एक के अंदर ये डर बना रहेगा कि खाना तो इतना ही है, अब इनके खाने से पहले मैं ले लूँ, तो क्या ये घर में सतयुग से कलयुग नहीं बन गया?
क्योंकि हाँ। हम्म।
Just because population has increased. तो डेढ़ सौ वर्ष पहले अगर हम चले जाएं तो इस सृष्टि के ऊपर सिर्फ सौ करोड़ पॉपुलेशन थी। What would be the state of the world?
हम्म।
बस because of this population explosion. So all this थकावट वाला पीरियड।
जो चीटिंग एंड थकना, वो कब हुआ? वो तो सिर्फ अभी अभी में हुआ, लेकिन उससे पहले तो ये ड्रामा बहुत अच्छा चल रहा था। लेकिन अब हम एंडिंग वाले पीरियड में आए हैं, तो एंडिंग में तो थोड़ी सी थकावट तो होगी ना।
हम्म।
और हमने इतने सारे कर्म जो किए, तो आत्मा स्टेज पर आने के बाद बीच में वापस नहीं जाती है।
हम्म, हम्म।
You know, आप सतयुग में जब फर्स्ट आए उसके बाद आप स्टेज पर ही हैं।
अच्छा, सतयुग से हम ही चले जा रहे हैं,
जो भी, जो आत्माएं सतयुग में आई वो स्टेज पर ही है, लेकिन सतयुग से कलयुग के अंत तक बीच में परमधाम वापस घर नहीं जाती है, और इसलिए पॉपुलेशन कभी भी कम नहीं होती है।
कम नहीं होती है। लेकिन वो जो ज़्यादा होती है, it means सतयुग में जितने लोग थे तो वो, अ, बीच-बीच में और आते गए।
हाँ। हाँ, इसीलिए तो अभी तो हमने देखा कि डेढ़ सौ वर्ष पहले ही सौ करोड़ पॉपुलेशन थी,
No, but then it means they were all, they were there in Paramdham all that time, in all these three yugs, and then, uh, कलयुग में आते ही they've all come.
and they come down. हाँ बिल्कुल, जो साढ़े पाँच सौ करोड़ आत्माएं सिर्फ इस डेढ़ सौ साल के अंदर आई है, तो वो साढ़े पाँच सौ करोड़ आत्माएं कहाँ होंगे?
हम्म। वो परमधाम में थे।
तो हर आत्मा अपने, इसीलिए बैक स्टेज, क्योंकि हर आत्मा का डिफरेंट रोल है,
uh, ये एक, uh, बहुत बड़ा रेवलेशन है अगेन, you know, like, uh, इसको एक्सेप्ट करने में भी अगेन अनुभव के बाद ही हम और पूरा एनालिसिस करने के बाद ही, खुद अपने अंदर सोचने के बाद, खंगालने के बाद ही इसे स्वीकारते हैं हम हर बार की तरह। बस सिस्टर शिवानी, ये एक अच्छी आपने हमें बात बताई कि एटलीस्ट, अ, अभी भी वक्त है और एक साइकिल है, एक चक्र है, काल चक्र की जिसे हम बात करते आ रहे हैं, तो वक्त है कि एक सुंदर युग इंतज़ार कर रहा है।
और उसको हम देखें कि क्या वो क्या है।
आ, हाँ, आगे क्या होगा, क्या है वो सुंदर युग और कौन-कौन वहाँ तक पहुँचेगा, <laughs> ये भी एक, अ, नई बात हमारे सामने आई है। सिस्टर शिवानी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ओम शांति। समय चक्र सदियों से सुनते आ रहे थे इस शब्द को, कब से काल चक्र की बात करते थे, लेकिन, अ, ये लॉजिकली अगर हम देखें तो बात समझ में आती है कि समय जो है वो एक साइकिल की तरह है और जो पीछे बीता है वो फिर आगे आता है। और ये साइकिल किस तरह से चलता है, सुबह से लेकर रात तक का सफ़र अगर हम कहें, या सतयुग, सतयुग से लेकर कलयुग तक का सफ़र। बात हो सकता है कि पहले पहल थोड़ा वक्त लगे इसको अंदर जाने में, लेकिन एक बार अगर हम इस बात को समझ लेंगे, फिर धीरे-धीरे अगर हम लॉजिक के एस्पेक्ट पर देखेंगे, खंगालेंगे उसे, तो शायद बात कुछ समझ में आएगी। लेकिन अगर अभी भी कोई सवाल है, कोई ऐसी बात है जो आपको नहीं समझ में आ रही, आप शेयर करना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं, आपका स्वागत है। आप हमें ईमेल पर या फ़ोन पर संपर्क कर सकते हैं।
If you wish to discuss your problem or have a question to ask or want to know your nearest Rajyoga Meditation Center, call us on 099 99 744 555.
आने वाली कड़ी सतयुग या फिर आने वाले नए युग का चेहरा लेकर सामने आएगी। इंतजार कीजिए, मुलाकात करेंगे Awakening विद ब्रह्माकुमारीज़ की अगली कड़ी में। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
Om Shanti Om.
I'm a peaceful soul. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. ये ध्वनि मंगल ध्वनि है। Om Shanti Om. This sound is a sacred sound. Om Shanti Om. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti. Om.